हेलो दोस्तों, myself Dr Sunil Tanvar, consultant ENT and rhinoplasty surgeon. दोस्तों, आज जो है राइनोप्लास्टी की जो सीरीज ऑफ टॉक है उसमें हम जानेंगे नाक की बनावट। दोस्तों, बहुत सारे लोगों का ये सवाल होता है कि जो नाक की बनावट कैसे होती है और कैसे इसको राइनोप्लास्टी से ठीक किया जाता है। पर दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले दिए गई बेल आइकॉन को प्रेस करना ना भूलें एंड आने जो यूट्यूब चैनल है उसको सब्सक्राइब करना ना भूलें, जिससे अनेक आने वाले ऐसे उपयोगी वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको समय-समय पे मिलते रहे। दोस्तों, कहते हैं नाक का सवाल है, नाक हमारे चेहरे का केंद्र बिंदु है। दोस्तों, भगवान ने नाक बनाया है just to provide breathing to the body and second function just to provide beauty. दोस्तों, बहुत बार जो है हमारे नाक से ब्रीदिंग तो अच्छी होती है, लेकिन हमारा जो उसका लुक अच्छा नहीं होता है। इसलिए दोस्तों, नाक की जो बनावट है वो हमारे को समझना है। जो गॉड ने हमारा नोज बनाया उसको हम तीन पार्ट में दोस्तों बांट सकते हैं, upper part, mid part and lower part. ये जो नोज का जो पिरामिड शेप जो स्ट्रक्चर है, ये तीन पार्ट में, तीन भाग में इसको हम विभाजित कर सकते हैं, upper third, middle third and lower third. दोस्तों, ये अपर, मिडल एंड जो लोअर थर्ड जो नोज के जो पार्ट हैं, तीनों पार्ट हैं, ये दो स्ट्रक्चर यानी इनर, यानी इसके अंदर एक इनर फ्रेमवर्क होता है एंड इस पूरे इनर फ्रेमवर्क को कवर करने के लिए बाहर एक स्किन होता है जिसको हम सॉफ्ट टिश्यू एनवलप बोलते हैं। सो दोस्तों, ये जो ना नोज है ये outer soft tissue envelope and inner जो है फ्रेमवर्क से बना हुआ होता है। दोस्तों, अगर हम जो है बाहर का अगर हम देखते हैं तो हमारी स्किन होती है और स्किन के नीचे कुछ सबक्यूटेनियस टिश्यूज होते हैं, फैट होते हैं जो तीन या चार लेयर में होते हैं। ये पूरे जो हमारे नोज को कवर करके रखते हैं। जो अंदर हमारी जो इनर फ्रेमवर्क है, जो अंदर की जो स्ट्रक्चर है, उनको जो है वो नरिशमेंट के लिए ब्लड सप्लाई देता है। हमारे को जो टच सेंसेशन के लिए नर्व्स होती हैं, ये सारा जो दोस्तों बाहर की जो स्ट्रक्चर है जिसको हम सॉफ्ट टिश्यू एनवलप जो बोलते हैं, वो इसको कवर करके रखता है। दोस्तों, जो हमारा इनर फ्रेमवर्क है, जो अंदर की जो स्ट्रक्चर है, उसमें अपर वन थर्ड यानी ऊपर का जो एक तिहाई है वो प्योरली बोन होता है, जो वो नेजल बोन और उससे सराउंडिंग बहुत सारी बोन है जिससे अटैच होने से वो बोनी वॉल्ट बनता है, बोनी पोर्शन बनता है, बोनी पिरामिड बनता है। जो नोज की जो सॉलिड स्ट्रक्चर है, जो कंप्लीट नोज को यहाँ हमारे फोरहेड से अटैच करके वो रोक के रखता है। दोस्तों, जो सेकंड जो मिड थर्ड जो पार्ट है वो एक अपर लेटरल कार्टिलेज होती है, एक पतली बोन होती है जिसको हम कार्टिलेज बोलते हैं, वो जो है नोज को जो है वो सपोर्ट देती है। दोस्तों, ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट कार्टिलेज होती है क्योंकि इसके नीचे अगर हम डिस्कस करते हैं तो एक इम्पोर्टेंट जो है वो नेजल वॉल्व जो होते हैं जिनसे हमारे को मैक्सिमम ब्रीदिंग होती है, वो नेजल वॉल्व को ये मेंटेन करती है।
दोस्तों जो लोअर वन थर्ड जो नीचे का पार्ट है दोस्तों, वो भी एक जो है वो कार्टिलेज होती है जिसको हम लोअर लेटरल और एलआर कार्टिलेज बोलते हैं। वो बेसिकली जो हमारा जो टिप का जो पोर्शन होता है, जो लोअर वन थर्ड जो नोज का जो पोर्शन होता है, उसका फॉर्मेशन उससे होता है। सो दोस्तों ये जो है इनर फ्रेमवर्क जो है वो बोनी वॉल्ट है, मिड वॉल्ट है एंड लोअर थर्ड। इसमें अंदर की तरफ जैसे एक मकान का पिलर होता है, वैसे दोस्तों एक पतली एक पार्टीशन होता है जो जिसको हम सेप्टम बोलते हैं, जिसके तीन बेसिकली पार्ट होते हैं, bony septum, cartilaginous septum and membranous septum. दोस्तों ये सेप्टम क्या करता है, इन तीनों स्ट्रक्चर को एक पिलर की जैसे सपोर्ट देता है, ये इसको अंदर फॉल नहीं होने देता। सो, दोस्तों ये हमारे नोज की एक स्ट्रक्चर है जिसमें बाहर की तरफ जो है वो सॉफ्ट टिश्यू एनवलप हो गया, ऊपर बोनी वॉल्ट हो गया, अंदर जो है मिड वॉल्ट, लोअर वॉल्ट और अंदर ये सेप्टम होता है। ये सेप्टम जो है दोस्तों हमारे नोज को दो सिमेट्रिकल पार्ट में डिवाइड करता है और दोनों तरफ से हमारे को इक्वल ब्रीदिंग आने के लिए हमारे नोज में हमारे को गॉड ने जो है नेजल वॉल बनाए हैं जो हमें अवेयर नहीं होते, हमें पता नहीं होता। एक्सटर्नल नेजल वॉल और इंटरनल नेजल वॉल, ये यहाँ पे ये एक्सटर्नल नेजल वॉल है और नाक के अंदर की तरफ इंटरनल नेजल वॉल है, जिससे पार्शियली हमें एक तरफ नोज से ब्रीदिंग होती है, पार्शियली एक तरफ से, वो हमें यूजुअली पता नहीं लगता। सो दोस्तों ये एक नॉर्मल स्ट्रक्चर है नोज की, जो गॉड ने जो गोल है, जो उद्देश्य है बनाने का कि पहले से नोज से अच्छे से ब्रीदिंग आए और वो जो ब्रीदिंग जो है वो क्लियर हो, बिल्कुल अच्छे से ब्रीदिंग आए, क्योंकि हमारा जो नोज है वो वो यहाँ पे जो गाल की हड्डी होती है जिसमें एक खाली स्पेस होता है जिसको हम साइनस बोलते हैं, वो उससे जुड़ा हुआ होता है। और जब हम नोज में एयर जाती है external nasal wall, internal nasal wall और साइनस के थ्रू, तो उस एयर का फिल्ट्रेशन एंड प्योरिफिकेशन होता है और वो नीट एंड क्लीन एयर जो है हमारे को जो है सांस की नली में जाती है। दोस्तों नोज एक बहुत इंपॉर्टेंट ऑर्गन है। अराउंड टेन थाउजेंड डिफरेंट टाइप की स्मेल को जो है नोज सेंस करता है, जिससे हमें पता लगता है, एंड हमारे चेहरे का केंद्र बिंदु है जिससे हमारे चेहरे की सुंदरता बढ़ती है। दोस्तों जो ये नॉर्मल स्ट्रक्चर जो हम देख रहे हैं, इसमें कोई भी विकृति होती है, चाहे वो बोनी वॉल्ट की हो, चाहे वो मिड पार्ट की हो, चाहे वो टिप की हो, चाहे वो सेप्टम की हो, तो नोज जो है वो फंक्शनली यानी ब्रीदिंग में प्रॉब्लम करता है और या फिर जो है हमारी लुकिंग में प्रॉब्लम करता है, जिसको हम कॉस्मेटिक जो है प्रॉब्लम भी बोल सकते हैं। दोस्तों ये सारी प्रॉब्लम जो है वो राइनोप्लास्टी सर्जरी के माध्यम से हम जो है नोज को सुंदर बना सकते हैं, ठीक कर सकते हैं, ब्लॉकेज करेक्शन कर सकते हैं। So rhinoplasty surgery only cosmetic surgery नहीं है, वो एक फंक्शनल सर्जरी भी है। सो, दोस्तों I hope this information is really useful for you, that आपने ये जाना हमारे नाक के अंदर की बनावट और बाहर की बनावट कैसे होती है। If you have any query regarding this structure of the nose, you can uh, put comment on my comment box. Definitely I will reply. Thank you.